तो चलिए आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं कॉन्सेंट्रेट योर पोजीशन. मतलब ये कि सालों तक Zappos सर्वाइव करने की कोशिश करता रहा, फिर रिसेशन आया, डॉट कॉम बबल आया और 9/11 का अटैक हुआ। Zappos को कोई इन्वेस्टर नहीं मिल पा रहा था। वेंचर फ्रॉक्स के भी सारे फंड्स यूज हो चुके थे। Tony और अल्फ्रेड ने अपनी काफी सारी पर्सनल सेविंग भी इन्वेस्ट कर दी थी और सबसे बड़ी बात कि सुकोवा अभी भी Zappos में इन्वेस्ट करने को तैयार नहीं थी। निक, फ्रेड और Tony ने डिसाइड किया कि वो अपने स्टाफ को 20% कम कर देंगे। उन्होंने खर्चे बचाने के लिए अंडर परफॉर्मर्स को रखा। Zappos का टफ टाइम चल रहा था। Tony और उसके दोस्त हर हाल में कंपनी को बचाने की कोशिश में लगे थे। Tony ने अपने स्टाफ से पूछा कि क्या वो लोग 20% कम सैलरी में काम करेंगे, लेकिन उनमें से कई लोग कम सैलरी में अफोर्ड नहीं कर सकते थे। कई लोगों को रेंट पे करना होता था और जिन लोगों ने रिजाइन नहीं दिया, Tony ने उन्हें फ्री में अपने लॉफ्ट में शिफ्ट करने को बोल दिया। उसके पास 3 यूनिट्स और थोड़े ऑफिस स्पेस की जगह थी। इन सब जगहों को Zappos के एम्प्लॉयज के लिए डोम में कन्वर्ट कर दिया गया। जिन लोगों ने मूव किया उनमें निक स्विनमरन भी था और इस तरीके से Zappos को अंडर परफॉर्मर्स और नॉन बिलीवर्स से छुटकारा मिला, क्योंकि जो लोग बच गए थे वो वाकई में Zappos के डेडिकेट एम्प्लॉयज थे जिन्हें पैसे से ज्यादा अपने पैशन से प्यार था और ये ज़ैपोनियन Zappos के लिए काम करते थे। Tony ने लॉफ्ट्स को छोड़कर के अपना सारा रियल एस्टेट बेच डाला था। अब वो एक बायर ढूंढ रहा था जो उसका पार्टी स्पेस खरीद सके, लेकिन क्राइसिस के चलते कोई भी इसे खरीदने को तैयार नहीं था। Tony को रियल एस्टेट बेचने का जितना भी पैसा मिला था वो सब उसने Zappos में इन्वेस्ट कर दिया था। तो अब उसे कुछ ऐसे तरीके सोचने थे जिससे कि Zappos की सेल इंक्रीज हो सके। Zappos अब ड्रॉप शिपिंग से इन्वेंट्री में शिफ्ट हो गया था ताकि उन्हें ज्यादा ब्रांड्स और ज्यादा स्टॉक्स मिल सके। और Zappos ऐसे शूज भी ऑफर करने लगी थी जो कि डिमांड में थे। फ्रेड के पास इन्वेंट्री आने लगी। Zappos का ऑफिस शू बॉक्सेस से भर गया था। बिजनेस मॉडल चेंज करने का उसका आइडिया एकदम सही था। इन्वेंट्री होने की वजह से अब सेल्स इंक्रीज हो गई थी। 2000 में Zappos की 1.6 मिलियन डॉलर की सेल हुई, जो बढ़कर के 8.6 मिलियन डॉलर हो गई। शू इन्वेंट्री अब Zappos के ऑफिस में फिट नहीं हो पा रहा था। Tony को स्ट्रीट की दूसरी साइड में एक वेयर हाउस मिल गया था, लेकिन वो भी काफी नहीं लग रहा था। फिर ई लॉजिस्टिक नाम की कंपनी ने उन्हें इन्वेंट्री हैंडल करने और शू शिपिंग का ऑफर दिया, लेकिन ये कंपनी अपने काम में पूरी तरीके से इनइफेक्टिव रही। और ऐसा पॉइंट भी आया जब Zappos के पास सिर्फ 2 वीक्स का फंड बचा था। Tony को जब पार्टी स्पेस के लिए एक खरीदार मिला तो उसने एक्सेप्ट कर लिया। हालांकि ये ऑफर ओरिजिनल प्राइस से 40% कम था। पार्टी स्पेस बिक गया और सारा पैसा तुरंत Zappos के फंड्स में ट्रांसफर कर दिया गया। तो Tony ने केंटुकी में एक नया वेयर हाउस ले लिया था। उसने डिसाइड किया कि वो इसे अपने वेंचर फ्रॉक्स वाले फ्रेंड कैथ की हेल्प से पर्सनली चलाएगा।
इस नए वेयर हाउस का नाम उन्होंने विस्की रखा, जो कि warehouse inventory system in Kentucky का शॉर्ट फॉर्म था। Zappos को इस वेयर हाउस को प्रायोरिटी दी जानी चाहिए थी, क्योंकि ये एक ई कॉमर्स कंपनी थी। Tony को अपनी मिस्टेक रियलाइज़ हो गई थी कि जब उन्होंने ई लॉजिस्टिक को इन्वेंट्री और शिपिंग के लिए आउटसोर्स किया था तो Tony और कैथ कस्टमर सेटिस्फैक्शन इंप्रूव करने के लिए लगातार मेहनत कर रहे थे। उन्होंने अब डीलेड ऑर्डर्स और रॉन्ग शिपमेंट से भी छुटकारा पा लिया था और 2002 में Zappos की सेल इंक्रीज होकर के 32 मिलियन डॉलर हो चुकी थी। हालाँकि उनके खर्चे भी काफ़ी थे, Zappos को शू सप्लायर्स को भी पे बैक करना होता था और कंपनी अभी भी प्रॉफिट मार्जिन में कम चल रही थी। लेकिन इन सबके बावजूद एक रिलीफ ये था कि वेल्स फार्गो Zappos को सिक्स मिलियन डॉलर का लोन देने को तैयार हो गई थी। वेयरहाउस सिस्टम इंप्रूव होने से Zappos अब customers को बेस्ट शू सिलेक्शन ऑफ़र कर सकता था। customers के लिए फ्री शिपिंग और फ्री रिटर्न का ऑप्शन भी था और उनकी डिलीवरी भी हमेशा टाइम पर होती थी। 2003 में Zappos की सेल 70 मिलियन डॉलर हो गई और इसके साथ ही ये ऑनलाइन शू स्टोर में नंबर वन साइट बन गई थी।